नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 15 जनवरी तक नाइट कर्फ्यू व स्कूल कॉलेज बंद करने की तैयारी। झारखंड में बढ़ते कोरोना वायरस संक्रमण को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने आपदा प्रबंधन प्राधिकार से राज्य में कड़े प्रतिबंध लागू करने की सिफारिश की है। बता दें, इस दौरान आगामी 15 जनवरी तक नाइट कर्फ्यू लगाने के साथ साथ स्कूल कॉलेज समेत अन्य शिक्षण संस्थान, मॉल, रेस्टोरेंट, होटल, पार्क आदि को बंद करने का सुझाव दिया गया है। वहीं इस दौरान आवश्यक चीजों में पूर्व की भांति छूट देने की बात कही गई है। बता दें, इस संबंध में हेल्थ सेक्रेटरी अरुण कुमार सिन्हा ने आपदा प्रबंधन प्राधिकार के सचिव को सुझाव संबंधी पत्र दिया। पत्र में श्री सिन्हा ने कहा है कि राज्य में लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, इसको देखते हुए राज्य सरकार को कड़े कदम उठाने की जरूरत है। उन्होंने सुझाव देते हुए आपदा प्रबंधन प्राधिकार को इस पर अमल करने की अपील की है ताकि राज्य में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण की रफ्तार को कम किया जा सके। झारखंड में 6 जनवरी से छाएँगे बादल। झारखंड में उत्तर पश्चिमी और उत्तर दिशा से आ रही बर्फीली हवा की वजह से रविवार को भी ठंड से आमजन को राहत नहीं मिली। राज्य में न्यूनतम तापमान में एक से चार डिग्री सेल्सियस की गिरावट की वजह से ठंड का असर अभी ज़्यादा है। बता दें, झारखंड में 6 जनवरी से आसमान में बादल छाएँगे। मौसम में बदलाव पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से होगा। आसमान में बादल छाने के बाद न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी शुरू होगी। इससे ठंड में कमी आएगी और आमजन को कनकनी से राहत मिलेगी। सोमवार को होगी आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक, सीएम ने मांगे सुझाव। झारखंड में बढ़ते कोरोना संक्रमण को लेकर हेमंत सरकार गंभीर है। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन ने इसकी रोकथाम को लेकर विभिन्न विभागों से सुझाव मांगे हैं। आपकी सरकार आपकी सुरक्षा के लिए सभी पहलुओं पर बारीकी से नजर रख रही है और सोमवार को प्रस्तावित आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में सभी पहलुओं को ध्यान में रखकर उचित फैसला लेगी। साथ ही उन्होंने राज्यवासियों से अफवाह पर ध्यान नहीं देने की अपील की है। वहीं कोरोना गाइडलाइन का अनुपालन करने को कहा है। बिना मास्क पहने घरों से बाहर नहीं निकलने और घर के बुजुर्ग और बच्चों पर विशेष ध्यान रखने की अपील की है। कहा है कि सरकार आपके साथ और आपके हित के लिए हमेशा खड़ी है। ऐसे में आप अपना सुझाव अवश्य दें। झारखंड में लॉकडाउन लगना चाहिए या नहीं, स्कूल कॉलेज बंद होना चाहिए या नहीं, कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ। झारखंड में 24 लाख किशोरों को सोमवार से लगेगा टीका। कोरोना टीकाकरण का इंतजार कर रहे झारखंड के तेईस लाख अंठानवे हजार किशोरों के लिए सोमवार को खास दिन होगा। सोमवार से पूरे झारखंड में 15 से 18 वर्ष आयु के इन किशोरों का टीकाकरण शुरू होगा। बता दें, इन्हें भी कोवैक्सीन की वही डोज लगाई जाएगी जो वयस्कों को लगाई जा रही थी। झारखंड में सोमवार से किशोरों के टीकाकरण के लिए पूरी तैयारी कर ली गई है। इनके लिए अलग से केंद्र बनाए गए हैं। अधिसंख्य केंद्र स्कूल और कॉलेजों में बनाए गए हैं।
कोरोना के कारण झारखंड हाई कोर्ट में 14 जनवरी तक वर्चुअल सुनवाई। झारखंड में तेजी से बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए हर तरफ से अब सतर्कता बरती जा रही है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग ने जहां कई पाबंदियों को लागू करने की अनुशंसा कर दी है, वहीं अब झारखंड हाई कोर्ट ने भी 14 जनवरी 2022 तक वर्चुअल सुनवाई करने की बात कही है। बता दें, झारखंड हाई कोर्ट ने एक नोटिस जारी कर कहा है कि 14 जनवरी 2022 तक वर्चुअल सुनवाई होगी। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए झारखंड हाई कोर्ट ने यह पहल की है। झारखंड में स्कूल होंगे बंद, ऐसे बनेगा रिजल्ट। राज्य के सरकारी और निजी स्कूलों में फिर से ऑफलाइन पढ़ाई बंद होगी। बता दें, बच्चों को ऑनलाइन क्लास और डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराया जाएगा। कोरोना के तेजी से बढ़ते मामले को देखते हुए राज्य सरकार जनवरी के पहले सप्ताह में इस पर निर्णय लेगी। बता दें, वर्तमान में छठी से बारहवीं तक के स्कूल बच्चों के लिए खुले हुए हैं। जो छात्र छात्रा स्कूल आकर ऑफलाइन पढ़ाई करना चाहते हैं वे करते हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से कोरोना के लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए स्कूलों को छात्र छात्राओं के लिए बंद किया जाएगा। बता दें, सरकार मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा को देखते हुए दसवीं और बारहवीं के छात्र छात्राओं को स्कूल बुला सकती है। कक्षा आठवीं से बारहवीं तक मंथली असेसमेंट बनेगा रिजल्ट का आधार। कोरोना की वजह से अगर आठवीं से बारहवीं तक के पहले टर्म की परीक्षा नहीं हुई और दूसरे टर्म के परीक्षा परिणाम के आधार पर रिजल्ट तैयार किया जाएगा। बता दें, मैट्रिक और इंटरमीडिएट का दूसरा टर्म एक मई से पंद्रह मई के बीच होना है, जबकि आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं का दूसरा टर्म दस से पच्चीस जून के बीच होना है। ये परीक्षा लिखित होगी। अगर कोरोना के कारण यह परीक्षा भी प्रभावित होती है तो सितंबर 2021 से स्कूलों में नौवीं से बारहवीं क्लास के चल रहे मंथली असेसमेंट के आधार पर रिजल्ट तैयार किया जाएगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी मंथली असेसमेंट के अंक विभाग में मंगवाए हैं और स्कूलों में भी रखवाए हैं। 10 से 25 जनवरी के बीच आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं के पहले टर्म की परीक्षा निर्धारित थी। मैट्रिक इंटर परीक्षा के लिए फॉर्म भरने का 31 जनवरी तक मौका। अप्रैल मई में होने वाली मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में शामिल होने जा रहे स्टूडेंट के लिए national institute of open schooling ने महत्वपूर्ण सूचना जारी की है। बता दें, जारी नोटिस के मुताबिक मैट्रिक और इंटर की परीक्षा के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। स्टूडेंट आधिकारिक वेबसाइट N I O S dot A C dot in के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा के लिए आवेदन करने की आखिरी तारीख 31 जनवरी 2022 तक है। साथ ही वैसे स्टूडेंट जिन्होंने अक्टूबर नवंबर 2021 की परीक्षा में आवेदन किया है या उपस्थित हुए हैं, उनके आवेदन की प्रक्रिया 16 जनवरी से शुरू होगी। यह भी 31 जनवरी 2022 तक चलेगी।
झारखंड में 30 पुलिसकर्मी संक्रमित, रविवार को एक हजार सत्तावन मामले मिले। झारखंड पुलिस में एक एडीजी, एक आईजी और एक एसपी सहित 30 पुलिसकर्मी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। बता दें, झारखंड पुलिस 50 फीसदी क्षमता के साथ अब काम करेगी। रोटेशन के आधार पर काम होगा। इस संबंध में शीघ्र आदेश जारी होने की संभावना है। बता दें, रविवार को एक हजार सत्तावन मामले मिले हैं, जिसमें से रांची से 413, पूर्वी सिंहभूम एक सौ उनासी, बोकारो तिरानवे, पश्चिमी सिंहभूम चौरासी, कोडरमा बयालीस, रामगढ़ चौबीस, लातेहार ग्यारह, गिरिडीह दस, पलामू दस, सिमडेगा छः, गोड्डा तीन, लोहरदगा एक, गढ़वा एक, धनबाद से एक सौ दस मिले। झारखंड में शनिवार को एक हजार सात नए केस मिले हैं, जबकि 105 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में शनिवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या उनतीस सौ सात है। भारत में सत्ताईस हजार सात सौ चालीस नए केस मिले हैं, जबकि छिहत्तर सौ बाईस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख तैंतालीस हजार तीन सौ इकतीस है। झारखंड के ताजा कोरोना अपडेट देखने के लिए शाम पाँच बजे का न्यूज देखना ना भूले। बच्चों में पढ़ने की आदत डालने की योजना सौ दिनों तक चलेगा अभियान। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों में पुस्तकें पढ़ने की आदत विकसित करने के लिए केंद्र के निर्देश पर झारखंड से भी सौ दिनों में पढ़े भारत अभियान चलेगा। बता दें, शनिवार से पूरे देश में शुरू हुआ यह अभियान दस अप्रैल तक चलेगा। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक ने इसे लेकर पहले सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को दिशा निर्देश जारी कर दिया है। इस अभियान को अपेक्षा अनुरूप तीन समूहों में बांटा गया है। बता दें, पहले समूह में पहली कक्षा से लेकर दूसरी कक्षा, जबकि दूसरे समूह में तीसरी से पांचवी तथा तीसरे समूह में कक्षा छह से आठ तक के लिए सप्ताहवार गतिविधियां तय कर दी गई है। धान खरीद में पिछड़ी साबित हुआ झारखंड, पंद्रह प्रतिशत हो सकी खरीद। राज्य में एक तरफ जहां किसानों के लिए तमाम सुविधाएं उपलब्ध कराने का दावा किया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ न्यूनतम समर्थन मूल्य पर अभी तक उम्मीद से कम ही खरीद की गई है, जिससे किसानों को काफ़ी परेशानी हो रही है। बता दें, पहले पखवाड़े में धान खरीद को लेकर काफ़ी सुस्ती दिखी। पंद्रह दिसंबर से शुरू हुई खरीद प्रक्रिया अगले पंद्रह दिनों में सिर्फ तीन पॉइंट तीन आठ लाख क्विंटल धान की खरीदारी हो सकी, जो कि तय लक्ष्य अस्सी लाख क्विंटल का सिर्फ चार प्रतिशत है। इस दौरान सड़सठ सौ नवासी किसानों ने अपने धान बेचे हैं। आठवीं से बारहवीं तक के पहले टर्म की परीक्षा पर संशय बरकरार। कोरोना के बढ़ते मामले से अब आठवीं से बारहवीं तक के पहले टर्म की परीक्षा पर भी संशय नजर आ रहा है। बता दें, सरकार एहतियातन परीक्षाओं के संचालन पर रोक लगा सकती है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने एक से पंद्रह दिसंबर 2021 के बीच मैट्रिक और इंटरमीडिएट के पहले टर्म की परीक्षा लेने का शेड्यूल जारी किया था, जबकि 10 से 25 जनवरी के बीच आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं के पहले टर्म की परीक्षा निर्धारित थी। बता दें, ये परीक्षाएं ओएमआर सीट पर होनी है। इसके बावजूद झारखंड एकेडमिक काउंसिल में अध्यक्ष के नहीं होने से अब तक इन परीक्षाओं का संचालन नहीं हो सका और न ही निकट भविष्य में इसके होने की संभावना दिख रही है।
स्वास्थ्य विभाग के सुझाव इस प्रकार हैं। आगामी 15 जनवरी 2022 तक park, sport complex, swimming pool, gym और इंडोर स्टेडियम को बंद किया जाए। सभी धार्मिक स्थलों पर श्रद्धालुओं की एंट्री बैन हो। हॉट बाजार में सोशल डिस्टेंसिंग का कड़ाई से पालन हो। शादी विवाह, दाह संस्कार और सामाजिक गतिविधियों में वैक्सीन के दोनों डोज ले चुके 50 लोगों को शामिल होने की अनुमति। राज्य में जरूरी दुकानों को छोड़कर गैर दुकानों को एक दिन छोड़कर शाम पाँच बजे तक खोले। स्कूल, कॉलेज, कोचिंग और शिक्षण संस्थानों को बंद कर ऑनलाइन पढ़ाई होनी चाहिए। लोगों के लिए रेस्टोरेंट बंद हो, सिर्फ होम डिलीवरी की अनुमति मिले। शाम छह बजे से सुबह छह बजे तक रात्रि कर्फ्यू फिर से लागू हो। इस दौरान आवश्यक सेवाओं को छूट मिलती रहेगी। रविवार को आवश्यक दुकानों को छोड़ सभी दुकानें बंद हो। पलामू से कोढ़ा गैंग के पाँच सदस्य गिरफ्तार। पलामू पुलिस ने इंटर स्टेट कोढ़ा गैंग के पाँच सदस्यों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार सदस्यों में एक महिला भी शामिल है। बता दें, पुलिस ने इन लोगों के पास से लूट के पैसे, बाइक समेत कई अन्य सामान की बरामदगी की है। यह जानकारी पुलिस अधीक्षक चंदन सिन्हा ने पत्रकारों को दी। बता दें, एसपी श्री सिन्हा ने बताया कि गत 10 दिसंबर 2021 को पांकी के स्टेट बैंक के पास मस्जिद चौक से निजवानुल हक अंसारी के बाइक के डिक्की को तोड़कर उसमें रखे नब्बे हजार रुपये निकाल लिया था। बाबा मंदिर में डेढ़ लाख भक्तों ने किया जलार्पण। नए साल के पहले दिन देवघर के बाबा मंदिर में श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ी। बता दें, श्रद्धालुओं के सैलाब के आगे सारी प्रशासनिक व्यवस्था धरी की धरी रह गई। राज्य में बढ़ते कोरोना वायरस संक्रमण को लेकर प्रशासन की ओर से व्यापक इंतजाम किए गए थे। मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराते हुए जल अर्पण करने की व्यवस्था की गई थी, लेकिन श्रद्धालुओं की भीड़ इतनी उमड़ पड़ी कि सारी व्यवस्था फेल हो गई। शनिवार की सुबह श्रद्धालुओं की कतार तीन किलोमीटर दूर बीएड कॉलेज तक पहुँच गई थी। बता दें, बाबा मंदिर का पट खुलने के बाद बाबा बैद्यनाथ को जलार्पण करने वाली कुल संख्या एक लाख अड़तीस हजार छह सौ सतासी पहुँच गई थी। झारखंड को जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन शीघ्र, साहिया का बढ़ेगा मानदेय। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने केंद्र से जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन देने का आग्रह किया है। उन्होंने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया से कहा है कि जब रिम्स को रिसर्च सेंटर का दर्जा मिल गया है तो यहाँ जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन जरूर मिलनी चाहिए। इस पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने आश्वासन देते हुए कहा है कि इस पर जल्द प्रक्रिया के तहत झारखंड को मशीन उपलब्ध कराई जाएगी। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री की वर्चुअल मोड में हुई बैठक में झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने साहिया के मानदेय को 2000 से 7000 बढ़ाने की अपनी मांग को दोहराया। इस पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कहा कि उनकी मांग जायज है और केंद्र सरकार जल्द इस पर फैसला लेगी।
इग्नू में जनवरी शैक्षणिक सत्र में ऑनलाइन नामांकन शुरू। इग्नू के जनवरी 2022 शैक्षणिक सत्र के लिए स्नातक, बैचलर डिग्री, बैचलर ऑनर्स, स्नातकोत्तर, पीजी डिप्लोमा, डिप्लोमा, पीजी सर्टिफिकेट और सर्टिफिकेट कार्यक्रमों में ऑनलाइन नामांकन शुरू हो गया है। इच्छुक शिक्षार्थी इग्नू के आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से नामांकन ले सकते हैं। क्षेत्रीय केंद्र रांची की ओर से स्नातकोत्तर में पर्यावरण विज्ञान, उर्दू, उद्यमिता विकास, पत्रकारिता आदि कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। सोशल डिस्टेंसिंग और नियमों का सख्ती से पालन कराए जिला प्रशासन। रांची में कोरोना संक्रमण के तेजी से प्रसार होने के बाद रांची जिला प्रशासन गंभीर हो गया है। बता दें, जिला प्रशासन ने आम लोगों से सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन का पालन करने का निर्देश दिया है। नियमों का पालन नहीं करने वालों के खिलाफ प्रशासन अब सख्ती करेगा। कोरोना नियमों का पालन कराने के लिए उपायुक्त ने एसडीओ और एसएसपी को निर्देश दिए हैं। बता दें, उपायुक्त ने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराने, सार्वजनिक स्थानों पर बिना वजह भीड़ नहीं लगाने, बिना मास्क के बाहर नहीं निकलने की अपील लोगों से की है। झारखंड पुलिस ने साइबर ठगों से बचने की अपील की। राज्य भर में साइबर अपराधियों ने लोगों को परेशान किया है। अब प्रधानमंत्री मुद्रा लोन की आड़ में लोगों से लोन लिए जाने का प्रचार वे कर रहे हैं। लोन के तहत पचास हजार रुपये से लेकर पाँच लाख तक का लोन बिना गारंटी के मात्र चौबीस घंटे में दिए जाने का झांसा दिया जा रहा है। बता दें, property loan, personal loan, marksheet एवं समस्त प्रकार के लोन के बांटने की बात कर रहे हैं। महिलाओं और छात्रों को तीस फीसदी से लेकर पचास फीसदी तक विशेष छूट दिए जाने का भी भरोसा है। इसके अलावा कंपनी के एजेंट बनने और कमाने के लिए दिए गए नंबरों से जुड़ने को कहा जा रहा है। बता दें, हजारीबाग पुलिस ने लोगों से ऐसे विज्ञापनों से बचने की अपील की है। इसके फेरे में आने पर जमा पूंजी गंवाने का खतरा बताया जा रहा है। कोविड इलाज को आयुष्मान से जोड़ा जाए मंत्री। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने झारखंड सहित विभिन्न राज्यों के स्वास्थ्य मंत्री के साथ वर्चुअल मीटिंग की। इस बैठक में झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कई अहम मुद्दे को विस्तार से रखा। बन्ना गुप्ता ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से कहा कि आयुष्मान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बहुत बड़ा प्लान और योजना रही है। इसका लॉन्चिंग भी झारखंड से ही की गई। केंद्र सरकार कोविड का इलाज को भी आयुष्मान से जोड़े, इसका लाभ गरीबों को मिलेगा। बन्ना गुप्ता ने कहा कि जब कोवैक्सीन बच्चों में लगाने की अनुमति आईसीएमआर और भारत ड्रग्स कंट्रोल ने दी है, तो इसलिए बच्चों के वैक्सीनेशन की उम्र सीमा 15 से 18 वर्ष में संशोधित करते हुए 12 से 18 से किया जाए, ताकि अधिक से अधिक बच्चों का इसका फायदा मिल सके।
झारखंड में छात्रवृत्ति के लिए 5 जनवरी से खुलेंगे पोर्टल। झारखंड और झारखंड से बाहर के मान्यता प्राप्त बीएड कॉलेजों में एडमिशन के लिए स्टूडेंट ई कल्याण पोर्टल के माध्यम से स्कॉलरशिप के लिए आवेदन कर सकते हैं। बता दें, कल्याण विभाग ने ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए ई कल्याण पोर्टल 5 से 15 जनवरी तक के लिए खोला है। एससी, एसटी और ओबीसी श्रेणी के वैसे स्टूडेंट जिन्होंने एकेडमी ईयर 2020-22 में एडमिशन लिया है, वे साल 2022 और 2021 के लिए एप्लीकेशन देंगे। सीएम रोजगार सृजन योजना के लिए गुमला के 200 बेरोजगार हुए चयनित। बेरोजगारों को रोजगार से जोड़कर उसे स्वावलंबी बनाने के लिए झारखंड सरकार ने मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना शुरू की है। इस योजना के तहत गुमला जिले के एक बेरोजगार का चयन किया गया है। बता दें, इन बेरोजगारों को खुद का रोजगार करने के लिए कल्याण विभाग गुमला के माध्यम से लोन दिया जाएगा, जिससे ये लोग रोजगार कर अपनी अलग पहचान बना सकेंगे। बता दें, पचास हजार तक का लोन बिना गारंटी के दिया जाता है। गुमला में आंख फोड़ने का मामला, डायन बिसाही के नाम पर पिटाई। गुमला जिला अंतर्गत सिसई थाना के लकेया गांव में अंधविश्वास में गांव के कुछ लोगों ने दो सगे भाइयों संजय उरांव और अजय उरांव को बेरहमी से पिटाई कर दी। पिटाई के बाद दोनों भाई अधमरा हो गए। बता दें, पिटाई के बाद दोनों को बिजली खंभा से बांध कर रखा था। हमलावरों ने अजय उरांव का बायां आंख को लोहे के रॉड से मारकर फोड़ दिया। पुलिस ने घटनास्थल पहुंचकर दोनों भाइयों की जान बचाई और घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। झामुमो के केंद्रीय समिति के सदस्यों की सूची जारी। झारखंड मुक्ति मोर्चा की नई केंद्रीय समिति के सदस्यों की सूची रविवार को जारी कर दी गई है। अध्यक्ष शिबू सोरेन के हस्ताक्षर से जारी सूची में कुल 246 सदस्य शामिल किए गए, जिसमें झारखंड के सभी जिलों के अलावा बिहार, बंगाल, उड़ीसा के प्रतिनिधि भी शामिल हैं। बता दें, मोर्चे के बारहवें महाधिवेशन में केंद्रीय समिति के सदस्यों का नाम घोषित करने के लिए अध्यक्ष शिबू सोरेन और कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन को अधिकृत किया गया था। दोनों शीघ्र नेता दुमका से केंद्रीय समिति के सदस्य चयनित किए गए। धन्यवाद। झारखंड में लॉकडाउन और स्कूल कॉलेज बंद करने के फैसले से आप कितना सहमत हैं? लॉकडाउन लगना चाहिए या नहीं? हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.